ये देखिए, यहाँ पर मैंने पंद्रह फंदे लिए हैं, इसके बारह फंदे छः के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस तीन फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं। एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए दो फंदे स्टिच के लिए लिए हैं और बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ निकाल ली है। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप छः छः के मल्टीपल से इसके फंदे लेंगे, प्लस तीन फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं पहली रो सीधी साइड। एज स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, धागा आगे लेकर आएंगे, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागा आगे ही रखेंगे और इस फंदे को छोड़कर जो स्लिप किया है आगे दो फंदे और स्लिप करेंगे, एक दो, और धागा आगे रखते हुए दो फंदों का एक फंदा बैक लूप से बनाएंगे। तो देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा उल्टा बनाया, दो फंदों का एक फंदा बनाया, धागा आगे लाया, फिर एक फंदा स्लिप किया, फिर दो फंदों का एक फंदा बनाया। तो देखिए ये हमारा छः फंदों का पैटर्न है, दो चार पाँच। तो यहाँ पर हमारा एक फंदा जो है वो घट गया है, डिक्रीज़ हो गया है, जो आगे जाकर हम इंक्रीज़ करेंगे। तो फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, धागा आगे लाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे। अब आगे दो फंदे स्लिप करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, धागा आगे रखते हुए। तो देखिए एज स्टिच छोड़कर यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा उल्टा, एज स्टिच सीधा बना लेंगे। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है, दूसरी रॉ है रॉन्ग साइड, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा सीधा, धागा आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे। अब देखिए आगे दो फंदे हम स्लिप करेंगे, धागे को आगे ही रखेंगे और ऐसे ऊपर से आगे की तरफ लाते हुए हम एक फंदा यहाँ पर बढ़ा लेंगे और एक फंदा फिर उल्टा बनाएंगे।
तो देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, एक उल्टा बनाया, धागा आगे रखा रखा और दो फंदे स्लिप किए, एक फंदा उल्टा। तो देखिए यहाँ पर हमारा एक और फंदा इंक्रीज हो गया है। तो यहाँ पर हमारे पास छः फंदे हो गए हैं, दो चार छः। तो फिर से हमारे पास छः फंदे हो गए हैं। तो फिर से देखिए धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा आगे ही रखेंगे, दो फंदे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, धागे को रैप करके ऐसे आगे लेकर आएंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में एक फंदा सीधा, ए स्टिच उल्टा बनाएंगे। तीसरी रो है और सीधी साइड है, ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे लाएंगे और अब तीन फंदे हैं इनको स्लिप कर लेंगे, धागा आगे ही रखेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। यहाँ पर हमने एक फंदा उल्टा बनाया, एक सीधा, धागा आगे रखा, तीन फंदे स्लिप किए, एक फंदा सीधा बुना। तो यहाँ पर अब हमारे पास सात फंदे हो गए हैं, एक दो, ये देखिए चार फंदे यहाँ पर हैं, छः और सात। तो आगे जाकर इनको हम सेट करेंगे। तो देखिए फिर से धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, तीन फंदे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। तो देखिए तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो है wrong side, A stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक फंदा उल्टा। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास ये एक दो तीन चार फंदे हैं जो हम स्लिप करके उतारते थे। अब इन चार फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, एक साथ चारों फंदे ले लेंगे, एक बार उल्टा बनाएंगे, वन जाई डालेंगे, फिर टू, फिर से इनको उल्टा बुनेंगे, थ्री, ड्रॉप कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमने चार फंदों से तीन फंदे बना लिए, एक फंदा उल्टा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, एक फंदा उल्टा बनाया, फिर हमने चार फंदों से तीन फंदे बनाए, एक फंदा उल्टा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। तो यहाँ पर फिर से हमारे पास ये देखिए छः फंदे हो गए हैं, दो चार छः। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, चार फंदे हैं, ये देखिए चार फंदे एक साथ लेंगे और चार फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, उल्टा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे, टू, उल्टा बन बुनेंगे, थ्री, एक फंदा उल्टा। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा, ए स्टिच उल्टा। तो देखिए चौथी रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो एक बार देखिए, first row right side, A stitch slip करेंगे, धागा आगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, धागा आगे लाएंगे, एक फंदा पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, आम दो फंदे स्लिप करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा धागा आगे रखते हुए बनाएंगे। ये देखिए एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, धागा आगे लाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे। अब दो फंदे स्लिप करके बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा उल्टा, ए स्टिच सीधा बुन लेंगे। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू फोर रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। इसे आप लेडीज़ कार्डिगन में, लेडीज़ जैकेट में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के स्वेटर में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.